हर्याना के मुख्य मंत्री मनोहर लाल खटर ने विधायकों के साथ अपने आवास पर लंच के बाद बैठक की बैठक में 6 अपरेल को होने वाले पार्टी स्थापना दिवस, 8 अपरेल को रोह तक में होने वाले व्यपारी सम्मेलन, चौकीदार सम्मेलन और अंबेदकर जन्ती को लेकर चर्चा की गई सुभाष भराला ने कहा कि विधायकों और मंतरियों से अनुरोध है कि ज्यादा से ज्यादा बूथों के कारेकरमों में शामिल हों उन्होंने ये भी कहा कि चुनाफ को लेकर सरकार और संगठन दोनों की तरफ से तैयारी जारी है एक समें मुख्यता दो विशों पर चर्चा इसमें आई है बैठक में एक 6 अपरेल पार्टी स्थापना दिवस जो हम बूथ के उपर कारेकरम करते हैं और दूसरा करेकरम 8 अपरेल का एक व्यापारी समेलन व्यापारी कल्यान बोड की तरफ से जायजित किया जाना है रोत तक में इन दो विशों के उपर चर्चा इस बैठक में हुई है पार्टी के हम जो 6 करेकरम बूथ की समीतियां करती हैं बूथ के उपर करते हैं उनमें से एक कारेकरम भारती जनता पार्टी का स्थापनावित दिवस भी 6 अपरेल का जिसमें पूरा पूरी पार्टी मिलकर के हरियाना के सब बूथों के उपर करेकरम का आयोजन करती है उसमें हमने सभी विदायक मंत्री गणों से आगरे किया है वह भी जादा से जादा बूफों के कारेकर्म में समलित हो और अपने विधान स्भाद चेतर में बूफ के उपर कारेकर्म आयूजित हो इस बात को सुनिश्चित वो करें और दूसरा व्यापारी कल्यान बॉर्ड की तरफ से जो करेकरम रोतक में एक आयुजित किया जाना है आट अप्रेल को क्योंकि हमारी सरकार ने अन्य वर्गों के कल्यान के साथ व्यापारीयों की भाई के लिए वह सारी योजनाए तहले भी सरकार लेकर के आईये और आगे भी इस प्रकार की कुछ व्यवस्थाएं सरकार करने वाड़ी हैं तो एक भव्य व्यपारी सम्मेलन ये रोतक में आयुजित किया जाएगा आठ तारीक को इसकी भी रूप रेखा इस बैठक के अंदर तियार को तारीक को इसके अंदर इसार के अंदर चोकिदार का स कर्म हमारा पार्टी का संक्ठन इसमें लेकर के चलेगा और इसकी भी चर्चा इस बैठक के अंदर हुई है मेरे गाउं डांगरा की तरफ से और वहां की एक जैबाबा फूलगर सिवा समीती है उनकी तरफ से एक बहुत अच्छी पहल हुई है कि जिसमें पुरा गाउं इक अठा हो करके अपना जनम दिवस मना रहा है और उसमें एक अलग से जो उसमें कारेकरम कर रहे हैं वो प्रेणा देने के लिए हैं उत्सा देने के लिए हैं कोई मजदूर गाउं में जिसने लगातार लंबे समय से मजदूरी करके कोई विशेस मुकाम हासिल किया हो उसको सम समानित करेंगे किसे ने पशाई पालण में किये उसको समानित करेंगे इसके लावा बेटी बचाओ बेटी पड़ाओ सवचता कोई छातर विशेष की कोई इस प्रकार की चेतर में इस प्रकार की अलग-अलग सूचियां गाओं की तरम से बनाई गई है और जिन भी ऐसे बंदों ने विशे सकता हासिल की है उनको गाओं की तरब से समानित किया जाएगा ताकि उन से प्रेणा लेकर के गाउं के अन्य लोग भी इस दोड में शामिल हों कि किस परकार से अपने गाउं को तरक्की के रास्ते पर लेकर के जाया सकता है किस परकार से भरुन अत्या को खतम किया जा सकता है किस परकार से सवच्छता भियान को गती दी जा सकती है किस परकार से पा प्रमोखों को भी करम में बुलाया है ताकि से करेकरम चैनल Katrina लेकर के और भी शंधन दूसरे गाओं के इसमे आगे आएं और कई लोगों ने संपर्क्रिक किया है कि वो भी इस प्रकार पर के में अपने गायों में आईव करने वाड़े हैं उनकी इच्छा है ताकि उनके गाउं के लोग भी इस बाद से प्रेणा लेज़ के लिए पहली बार ये तैह हुआ सब लोगों ने चर्चा करके कि नव वर्ष विक्रमी सम्मत की एकम को हम गाउं का जनमदियुस मनाएंगे इस बार कार्यकर्म रखा था किस कार्ण से वो उस दिन हमें स्थगीत करना पड़ा तो वो उसकी वजाए कल 12 को ये कार्यकर्म रखा है लेकिन हर साल नव वर्ष की पहली तिथी को ये कार्यकर्म आयुजित किया जाएगा ये हमारा देखिए रूटीन का प्रोग्राम हर 15 दिन के बाद 20 दिन के बाद विधायक दल की बैठक होती है जो बैठक होती है तो फिर बोजन का समय हो जाता है और मुख्यमंतरी निवास हमारे लिए सबसे सही जगह है बैठके करने के लिए ना तो यहां कोई बच्चों के रोने की आवाज आती है ना कोई दूसरी तरह की बात होती है तो यहां निश्चिन तोकर के तीन घंटे से बैठक किया है और भोजन किया हमारे जो है जो होता है बीजेपी का स्थापना दिवस्त है आज ब्रभांड की सबसे बड़ी पार्टी जिसके ग्यारा क्रोड सदस् है ऐसी पार्टी हमारी है और 6 अपरेल को ज्यादा से ज्यादा पोलिंग बूत पर हम स्थापना दिवस्त मनाएंगे अपना पार्टी का द्वज लहराएंगे